आज बनाएंगे मार्केट वाली पेटीज घर पे, परत वाली, जिसमें बहुत सारे लेयर होते हैं, उस तरह का पेटीज हम घर पे बनाएंगे। तो घर पे पेटीज बनाना बहुत ही आसान है और देखिए कितने सारे इसमें लेयर पड़े हुए हैं, ये देख सकते हैं। इसे मैं तोड़ के दिखाती हूँ और देखिए इसके अंदर जो हमने मसाले भरे कितने टेस्टी और कितने लेयर इसके खुल के दिख रहे हैं, देख सकते हैं। अब बहुत ही करारी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है हमारी पेटीज। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बनाने से पहले आप लोग से निवेदन है कि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप उसे देख पाएँ। चलिए शुरू करते हैं।
पेटीज बनाने के लिए हमने एक बाउल लिया है, उस पर रख दिया छन्नी। इसमें डालेंगे एक कटोरी मैदा। मैदा आप किसी भी कप कटोरी का माप बना सकते हैं, उसी से इसमें डाल सकते हैं। मैदा को हम छान लेंगे अच्छे से। तो देखिए मैदा को हमने छान लिया, मैदा हमारा बिल्कुल साफ़ है। इसी तरह का मैदा चाहिए पेटीज बनाने के लिए। तभी मैदा हमारा बिल्कुल साफ़ है। अब इसमें हम डालेंगे घी। घी हम डालेंगे कटोरी से हमने माप के लिए, तो उसका चौथाई भाग हम घी डालेंगे, या फिर आप कप से लेते हैं तो उसका चौथाई भाग डालें घी इसमें। आप घी के जगह रिफाइंड तेल भी डाल सकते हैं। तो हमने चौथाई भाग कटोरी का लिया है, तो दो चम्मच हम इसमें घी डालेंगे।
घी डाल दिया है। अब डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसमें हम डालेंगे अजवाइन, और अजवाइन हमारा डाइजेस्ट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इन सबको डाल दिए हैं। अब इन्हें हाथों से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से हमें मैदे में मोइन देना है।
तो हाथों से इस तरह से मसल मसल के मिक्स करेंगे ताकि घी और मैदा हमारा एक जैसा मिक्स हो जाए और हमारा मोइन परफेक्ट हो जाए मैदे में। तो इस तरह से हमने इसे देखिए मिक्स कर रहे हैं। और जब आप इसे मुट्ठी बना के देखोगे तो ये लड्डू का आकार का बनने लगेगा। तो मैं आपको मुट्ठी बना के दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह का मोइन हमें चाहिए। अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम डो तैयार करेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे, पानी के छींटे डाल डाल के इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। इस तरह से हमें गूँथना है जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूँथते हैं। ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए। इस तरह का हमें मैदे को गूँथ के तैयार करना है। अब बस इसे हम थोड़ा सा इस तरह से मसल देंगे। पंचिंग कर करके जब हम मैदे को गूँथेंगे तो अच्छा हमारा डो बन के तैयार होगा, सॉफ्ट होगा, नरम भी होगा। और देखिए हमने बिल्कुल सॉफ्ट सा इसे तैयार कर लिया है। अब इसे हम ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए।
कटोरी में हमने दो चम्मच रिफाइंड तेल लिया है, इसका हम बैटर बनाएंगे। इसमें डाल देते हैं दो चम्मच मैदा।
अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, इसमें कोई लम्स नहीं होना चाहिए, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे। पेटीज के लिए स्टफिंग बनाएंगे, उसके लिए देखिए हमने कुछ मसाले लिए हैं। एक चम्मच धनिया साबुत, जीरा साबुत एक चम्मच और सौंफ लिया है, बारीक कटा हुआ दो हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, मटर लिए हैं और इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। तो हमने देखिए उबाल के आलू ले लिए हैं, इसे छील के हमने साफ़ कर लिया है। इस तरह का हमें आलू चाहिए बनाने के लिए स्टफिंग। अभी हम कढ़ाई को गैस पर रख दिए हैं, इसे थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम दो चम्मच रिफाइंड तेल डाल देंगे।
आप रिफाइंड की जगह इसमें बटर या घी या फिर सरसों तेल का यूज़ कर सकते हैं। तो हमने इसमें दो चम्मच रिफाइंड डाला है और इसमें हम जो साबुत खड़े मसाले लेते हैं उसे इसमें डाल देंगे। अच्छे से इन्हें भून लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा खुशबू भी आएगा और स्वाद भी आएगा पेटीज में। दो से तीन पीस हींग डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे से पका लेंगे।
हींग से बहुत ही अच्छा पेटीज में खुशबू आएगा, टेस्ट भी आएगा और हींग डाइजेस्ट के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो जब भी हम कोई सब्ज़ी बनाते हैं उसमें हींग का तड़का ज़रूर लगाते हैं। अब इसमें हम हरी मिर्च जो बारीक कट करके रखा उसे डाल देते हैं, उसे हल्का भून लेंगे। मिर्च हमारी भुन गई, अब इसमें मटर को डाल देते हैं। मटर भी डाल के अच्छे से भून लेंगे। फ्रोजन मटर है, इसे थोड़ा पका लेंगे एक दो मिनट के लिए ताकि अच्छे से पक जाए, तभी पेटी जो हमारा अच्छा लगेगा, खाने में भी इसका स्वाद भी अच्छा आएगा। तो अभी हम इसे भून के पका लिए। इसमें एक चम्मच डाल देते हैं लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे भी इसी तरह से भून लेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, दो चम्मच आमचूर का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच इसमें चाट मसाला डालेंगे और सभी मसालों को मिक्स करेंगे, अच्छे से भून लेंगे। एक दो सेकेंड के लिए मसालों को पका लेते हैं। अब इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, इसे भी डाल के मिक्स कर लेते हैं। और इस तरह से मसाले हमारे बिल्कुल अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें हम उबले हुए आलू को मसल दिए हैं और इसे हम डाल देते हैं इसमें। डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें ढेर सारा धनिया के पत्ते डाल दिए और इन्हें मिक्स कर लेते हैं। खटास के लिए आप नींबू का रस भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो हमने आमचूर का पाउडर डाला है। और देखिए स्टफिंग हमारी बनके तैयार हो गई। अब रख देते हैं इसे साइड में ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। चलिए मैदा को देख लेते हैं। मैदा हमारा बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। थोड़ा सा इसे हम इस तरह से मसल देंगे। अभी चकला लेंगे, चकले पे इसे मसल देंगे और इस तरह से मसल के हम इसे तैयार कर लेंगे। ये हमारा मैदा तैयार हो गया है पेटीज बनाने के लिए। और इस तरह से इसका हम रोल बनाएंगे। ये देखिए हमने रोल बना लिया है। अब ले लेते हैं चाकू, ऐसे हम कट करेंगे।
छोटे छोटे पीस में हम कट करेंगे इसे इस तरह से। तो देखिए इतने सारे हमने पीस कट कर दिए हैं। आप जितना पीस बनाओगे उतना पीस का लेयर अच्छा बैठेगा पेटीज पे। इन सबको इकट्ठा करके रख देते हैं। उसमें से एक लोई ले लेंगे, इस तरह से इसे गोल कर लेंगे। चकले पे हम रोल कर लेंगे। हमें इसका पूड़ी बनाना है। थोड़ा सा इसे इस तरह से चपटा करेंगे और बेलन से इसे बेलेंगे। थोड़ा थोड़ा इसमें हमने सूखा आटा भी डिप कर देंगे और इसे अच्छे से बेल लेंगे। हमें इसकी पूड़ी बना के तैयार करना। अगर टेढ़ा मेढ़ा होता है तो कोई बात नहीं, बस इसे थोड़ा थोड़ा मैदे का स्प्रिंकल कर देंगे और इसे हम पूड़ी बना लेंगे। जितना पतला हो सके उतना ही पतला आप बेल लें इसे। हमें इसे मोटा नहीं छोड़ना है, पतला जितना पतला हो सके उतना हम इसे बेल लेंगे। इतना पतला बेल लेंगे। इसी तरह सारी पूड़ियाँ बना के हम तैयार कर लेंगे। पूड़ी में से एक पूड़ी लेंगे और रख देंगे उसके चकले पे। इसके ऊपर जो हमने पेस्ट बना के रखा है मैदे और रिफाइंड तेल का, उसको हम इस पर लगाएंगे।
पूरी अच्छे तरह से चारों तरफ फैला देंगे, बिल्कुल अच्छे से फैलाना है इसे, तभी हमारा परत वाली बन पाएगी पेटीज। तो देखिए हम उंगलियों से चारों तरफ इसे फैला दे रहे हैं और इसके ऊपर से थोड़े से मैदे का स्प्रिंकल कर देंगे और एक पे एक हम पूरियाँ ऐसी रखेंगे और उसे भी इसी तरह से हम तैयार करेंगे। तो देखिए हमने दूसरी पूरी भी रख दी, इसके ऊपर जो हमने पेस्ट बना कर रखा उसे हम इस पर लगाएंगे। लगाने के बाद इसके उसी तरह से हम स्प्रिंकल करेंगे मैदे से, फिर एक पे एक हम पूरियाँ लगाते जाएंगे और चार पांच परत का हम एक पूरिया बना के तैयार करेंगे। और इस तरह से सारी पूरियाँ हमने बना के तैयार कर ली। एक पे एक लेयर हमने छः परत की लगाई है। थोड़ा सा इसके हल्के हाथे से बेलन से चला देते हैं ताकि ये गोल हो जाए और इस तरह से इसे हम रोल करेंगे। बिल्कुल अच्छे तरह से दबाते उसे रोल करना है। इस तरह से रोल करने के बाद देखिए कितना अच्छा रोल हो गया, अच्छे से चिपका। और इस तरह से हमने रोल बना लिए हैं। देखिए अभी हम ले लेते हैं चाकू, इसके साइड के एजेस को निकाल देंगे ताकि ये बराबर हो जाए। अब इसे हम पीस में निकालेंगे। आप एक इंच या हाथों से माप करके रख सकते हैं एक इंच का। इस तरह से हम इसके पीसेस कट करके निकालेंगे। तो ये देखिए, और आप देख सकते हैं कितने अच्छे लेयर भी आए हैं इसमें। और देखिए सारे हमने कट कर लिए हैं। देखिए कितने अच्छे लेयर आए हैं, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लेयर आया है। जब इसे हम फ्राई करेंगे तो बहुत अच्छे से खोलेंगे ये लेयर। अब इन्हें साइड में रखते हैं, उसमें से एक लोई लेंगे, इस तरह से इसे हाथों से चपटा कर देंगे। इस तरह से करेंगे, हल्के हाथों से बेलन घुमाएंगे, बिल्कुल हल्के घुमाना है इसे, हमें बिल्कुल पतला भी नहीं करना है, हल्के हाथों से बेलन घुमाएंगे। और इस तरह से हमने बेल के इसको तैयार कर लिया है। ज़्यादा पतला नहीं किया है, मोटा ही है। इसको हम चकोर पीस में कट करेंगे तो सारे एजेस को हटा देते हैं। और देखिए हमने इसे चकोर पीस में कट कर दिया है। इसके बीचों बीच हम स्टफिंग को भरेंगे इस तरह से, और साइड साइड को हम इसमें लगाएंगे पानी, और ताकि हम इसे चिपका सकें। और ये देखिए इसके किनारों में हमने पानी लगा दिया। इस तरह से जब चिपकाएंगे तो हमारा जो पैटीज है खुलेगा भी नहीं, अच्छे से चिपकेगा। और इस तरह से हमने इस चारों तरफ से पानी लगा दिया है। अब इसे हम बंद करेंगे। एक कोने से उठा के दूसरे कोने पे हम इसे इस तरह से चिपकाएंगे और इस तरह से अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए हमने चिपका दिया इसे। आप चाहे तो एक कांटे वाली चम्मच ले लें और इस तरह से इस पर निशान बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। और इस तरह से सारे पेटीज को हम बना के तैयार कर लेते हैं। और देखिए इस तरह से हमने बना के तैयार कर लिए। चलते हैं फ्राई करने। तो हमने कढ़ाई में तेल रखा है। तेल हमारा हल्का गर्म हो गया है। ज़्यादा हमें हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना है, हल्के गर्म में फ्राई करना है।
एक एक करके अपने पेटीज को इसमें डालेंगे। देखिए कि किस तरह का तेल चाहिए, हल्के हल्के बुलबुले निकल रहे, इसी तरह का तेल चाहिए गरम, तभी हमारा पेटीज अच्छा फ्राई होगा और उसके लेयर भी अच्छे से खुलेंगे। अभी डाल के इसमें हम फ्राई करेंगे। जब ये एक तरफ सिक जाएगा तब हम इसे उल्टाएंगे। और देखिए ये पलटने में कितने अच्छे दिख रहे हैं। और देखिए लेयर इनका दिख रहा है किस तरह का, इसी तरह का लेयर खुलता है पेटीज़ में। और देख सकते हैं कितने अच्छे से हो रहे हैं। बस इन्हें हल्का गोल्डन होने तक हमें फ्राई करना है। और ये देखिए कितने अच्छे फ्राई हो गए हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे।
ये हमारा गर्मा गर्म पेटीज बन के तैयार हो गया। देखिए कितने अच्छे हमारे पेटीज बन के तैयार हुए हैं। देख सकते हैं, लेयर भी देख सकते हैं कितना अच्छा खिला है। इसी तरह का पेटीज हम मार्केट से लाते हैं तो घर पे भी आराम से बना सकते हैं। बहुत ही आसान है बनाना। आप पेटीज किसके साथ खाना पसंद करेंगे? तो हमने इसे टमाटर केचप के साथ सर्व किया है। और ये देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ, बहुत ही।
आपको तोड़ के दिखा रहे हैं। देखिए कितने अच्छे लेयर इसके आए हैं। तोड़ के दिखाते हैं। गर्मा गर्म पेटीज हमारा कितना अच्छा बन के तैयार हुआ। देखिए हर लेयर खोल रहे हैं और गर्मा गर्म पेटीज हमारी बन के तैयार हो गई। इसे हमने केचप के साथ सर्व किया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।